नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे इस चैनल Vedic Drishti पर। महादेव की कृपा आप और आपके पूरे परिवार पर सदा सर्वदा बनी रहे। दोस्तों, आज के वीडियो एक बहुत ही रिक्वेस्टेड वीडियो है। दोस्तों, भगवान विष्णु जी और मां लक्ष्मी के आशीर्वाद से 29 जुलाई दिन शनिवार पद्मिनी एकादशी के दिन बना दिव्य और दुर्लभ महाशुभ संयोग महालक्ष्मी योग, गुरु पुष्य योग, अमृत सिद्धि योग 12 राशियों में से इन छह राशि वालों को मिलने वाली है बहुत बड़ी खुशखबरी। यूं कहे कि ये राशि वाले होंगे करोड़पति, ये राशि वाले अब होंगे धन से मालामाल। स्वयं भगवान विष्णु और मां लक्ष्मी अब 12 राशियों में से इन राशि वालों के जीवन के सभी दुख, दर्द और कष्ट दूर करने वाले हैं। यूं कहें कि स्वयं भगवान विष्णु जी और माता लक्ष्मी इन राशि वालों के घर पधार रहे हैं, जिससे इन राशि वालों के जीवन की सभी दुख, दर्द और कष्ट मिटने वाले हैं और अब इन राशि वालों के जीवन में आने वाली है अपार खुशियां ही खुशियां, जिससे अब इन राशि वालों का जीवन बदल जाएगा। दोस्तों, ये खुशनसीब भाग्यशाली राशियां कौन-कौन सी है जो कि भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी के आशीर्वाद से 29 जुलाई दिन शनिवार पद्मिनी एकादशी के दिन करोड़पति बनने वाली है। इन राशि वालों को स्वयं विधाता भी करोड़पति बनने से नहीं रोक सकती। इन राशि वालों को अब जीवन में मिलने वाली है बहुत बड़ी खुशखबरी, जिसे इन राशि वालों का जीवन बदल जाएगा। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको उन्हें कुछ कुछ भाग्यशाली राशियों के बारे में बताने वाले हैं जो कि पद्मिनी एकादशी के दिन धन से मालामाल होने वाली है। इसलिए आप लोग इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक पूरा देखें। बिल्कुल भी इस वीडियो को आप मिस ना करें, क्योंकि ये वीडियो इन राशि वालों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रहने वाली है। दोस्तों, वीडियो को शुरू करें सबसे पहले आपसे रिक्वेस्ट करते हैं, भगवान विष्णु जी और मां लक्ष्मी के सच्चे भक्त इस वीडियो को एक लाइक अभी कर दे। इसके साथ कमेंट बॉक्स में जय श्री विष्णु जी जय मां लक्ष्मी जरूर लिखे, जिससे आपकी समस्त मनोकामनाएं पूर्ण हो। हिंदू धर्म में पद्मिनी एकादशी व्रत का विशेष महत्व है। बता दें कि यह व्रत हर तीन साल में एक बार पुरुषोत्तम मास या अधिक मास में रखा जाता है। इस व्रत को कमला एकादशी के नाम से भी जाना जाता है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार पद्मिनी एकादशी व्रत के दिन पूजा पाठ और भगवान विष्णु की उपासना करने से साधक की सभी मनोकामनाएं पूर्ण हो जाती है। साथ ही जीवन में आ रही विविध प्रकार की परेशानियां समाप्त हो जाती है। वैदिक पंचांग के अनुसार पद्मिनी एकादशी व्रत के दिन दो अत्यंत शुभ योग के निर्माण हो रहा है। इस विशेष दिन पर ब्रह्मा योग और इंद्र योग बन रहे हैं।
बता दें कि सुबह नौ बजकर चौंतीस मिनट बजे तक ब्रह्मा योग रहेगा और इसके बाद इंद्र योग शुरू हो जाएगा। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार इन दोनों शुभ मुहूर्त में पूजा पाठ एवं स्नान दान करने से साधक की सभी मनोकामनाएं पूर्ण हो जाती है और देवी देवताओं का आशीर्वाद प्राप्त होता है। इस दिन समस्त कामनाओं तथा सिद्धियों के दाता क्षीरसागर में शेषनाग शया पर विराजमान भगवान श्री हरि विष्णु की उपासना करनी चाहिए। पूजा स्थल के ईशान कोण में एक वेदी बनाकर उस पर सप्त धान रखें एवं इस पर जल कलश स्थापित कर इसे आम या अशोक के पत्तों से सजाएं। तत्पश्चात भगवान विष्णु की मूर्ति या तस्वीर स्थापित कर पीले पुष्प, ऋतुफल, तुलसी आदि अर्पित कर धूपदीप व कपूर से भगवान विष्णु की आरती करें। इस दिन विष्णु जी के मंदिर एवं तुलसी के नीचे दीपदान करना बहुत शुभ माना गया है। इस दिन हरि भक्तों को परनिंदा, छलकपट, लालच, द्वेष की भावनाओं से दूर रहकर श्री नारायण को ध्यान में रखते हुए यथाशक्ति विष्णु जी के मंत्र नमो भगवते वासुदेवाय का जप करना चाहिए। दोस्तों, आपको हम बता दें कि इस दिन यानी पद्मिनी एकादशी के दिन गुरु पुष्य योग, अमृत सिद्धि योग, महालक्ष्मी योग का निर्माण हुआ है, जिसमें से बारह राशियों में से कुछ राशि वालों को धन लाभ प्राप्ति के योग हैं। ये राशि वाले धन से मालामाल होने वाले हैं और अब करोड़पति बनने से इन्हें कोई नहीं रोक सकता। इन राशि वालों को स्वयं विधाता भी नहीं रोक सकती। इन्हें पर भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी की कृपा हो गई है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं, वे भाग्यशाली राशियां कौन-कौन सी है। दोस्तों, आजकल की दुनिया में मनुष्य के लिए पैसा बहुत ही जरूरी चीज हो गई है। बिना पैसे के मनुष्य कोई भी कार्य करने में समक्ष नहीं हो पाता है। यदि किसी भी कार्य की शुरुआत की जाती है तो उसमें धन की आवश्यकता जरूर पड़ती है। बिना धन के कोई भी कार्य संपन्न हो ही नहीं पाता। हर व्यक्ति चाहता है कि उसके जीवन में धन की कभी भी कोई कमी ना हो। वह अपना जीवन सुख वैभव के साथ व्यतीत करना चाहता है, जिसके लिए वह दिन रात कड़ी मेहनत भी करता है, जिससे वह बहुत सारा धन अर्जित कर सके। परंतु इतनी मेहनत करने के बावजूद भी मनुष्य को सफलता प्राप्त नहीं हो पाती और वे सोच में पड़ जाता है, इतनी मेहनत करने के बावजूद भी सफलता हासिल क्यों नहीं हो पाई। तो आपकी जानकारी के लिए बता दें कि मनुष्य को मेहनत करने के साथ साथ उसकी किस्मत भी उसके साथ होनी चाहिए, क्योंकि यदि किस्मत साथ ना दे तो मनुष्य को जीवन में सफलता नहीं मिल पाती और यदि किस्मत साथ दे तो मनुष्य अपनी कम मेहनत में ही अपनी इच्छा अनुसार सफलता प्राप्त कर सकता है।
उसको सभी सुख वैभव की वस्तुएं प्राप्त हो जाती है। हिंदू धर्म में ग्रह, नक्षत्रों और राशियों को बहुत ज्यादा महत्व दिया जाता है। यदि ग्रहों या फिर किसी नक्षत्र पर भी छोटा या बड़ा प्रभाव देखने को मिलता है तो इसका सीधा असर व्यक्ति के जीवन पर भी देखने को मिलता है। कुछ लोगों पर इसका अच्छा प्रभाव पड़ता है तो वहीं कुछ लोगों पर इसका बुरा। समय के साथ साथ व्यक्ति को उसके जीवन में बहुत से बदलाव देखने को मिलते हैं। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको कुछ ऐसी राशियों के बारे में जानकारी देने जा रहे हैं जिनकी सोई हुई किस्मत अब भगवान श्री हरि विष्णु और मां लक्ष्मी के आशीर्वाद से चमकने वाली है और इन राशि वालों के जीवन के अच्छे दिनों की शुरुआत होने वाली है। या दोस्तों, इन खुशनसीब और भाग्यशाली राशियों में से बात करें तो पहली राशि की तो पहली राशि है मकर राशि। मकर राशि वालों को बता दें कि मां लक्ष्मी और भगवान विष्णु जी आपके ऊपर बहुत मेहरबान रहे और इनके आशीर्वाद से आपके जीवन के सभी दुख, दर्द और कष्ट मिटने वाले हैं। भगवान विष्णु और maa laxmi ki kripa दृष्टि आपके ऊपर बनी रहेंगी, जिसकी वजह से ही आपको जो भी कार्य आप सफलता प्राप्त करने चाहते हैं वे कार्य आपके लिए सफल होंगी। सालों साल से आपके रुके हुए कार्य अब सफलतापूर्वक पूरे होंगे। अगर आपने किसी को पैसा उधार दिया है तो वह पैसा भी आपको वापस मिलने की पूरी संभावना बनी हुई है। आप अपने सभी कर्जों से मुक्ति पाने में कामयाब भी रहेंगे। आपके द्वारा की गई कोशिशें सफल होगी। समाज में आपका मान सम्मान बढ़ेगा। भगवान विष्णु और मां लक्ष्मी की कृपा से आपकी आर्थिक स्थिति मजबूत बनी रहेंगी। व्यापार में अचानक धन लाभ होगा और सुख शांति का वातावरण आपके घर में बना हुआ रहेगा। साथ ही साथ मकर राशि वालों, आपके ऊपर भगवान विष्णु और मां लक्ष्मी की कृपा सदैव बनी रहेंगी। हालांकि इस राशि के लोग अपने उग्र स्वभाव पर थोड़ा संयम रखें, आपके लिए अच्छा रहेगा। दोस्तों, इस लिस्ट में अगली राशि की बात करें तो अगली राशि है मेष राशि। जी हाँ दोस्तों, मेष राशि वालों को बता दे कि इस समय शुभ महासंयोग से मां लक्ष्मी और भगवान विष्णु की कृपा से आपको अब लाभदायक समय देखने को मिल सकती है। आपके लिए इस समय में अब लाभदायक स्थितियां बनी हुई है। आपके लिए धन लाभ के अच्छे योग बनते दिखाई दे रहे हैं।
आपको अपने भविष्य के लिए जो योजनाएं आपने बनाए रखी है, वे योजनाएं सफल होंगी और उन पर अमल करने का समय भी आ गया है। उन पर अमल करें, सफलता आपके हाथ लगेंगी। साथ ही साथ अब आपको कई बड़े फायदे देखने को मिलेंगे, व्यवसाय के नए रास्ते बनते नजर आएंगे। जो व्यक्ति नौकरी पेशा वाले हैं उनको पद में उन्नति मिलेगी और उच्च अधिकारियों का पूरा सहयोग प्राप्त होगा। साथ ही साथ समाज में मान सम्मान और प्रतिष्ठा में वृद्धि होगी। साथ ही साथ संतान प्राप्ति के इच्छुक लोगों को संतान प्राप्ति का सुख मिलेगा। माता पिता का आशीर्वाद आपको बड़ी ऊंचाइयों पर लेकर जाएगा। इस राशि वालों को मां लक्ष्मी और भगवान विष्णु जी के आशीर्वाद से समय आपके लिए अनुकूल है। समय का भरपूर लाभ उठाएं। लिस्ट में जो अगली राशि आती है वह खुशनसीब और भाग्यशाली राशि है, कन्या राशि। दोस्तों, कन्या राशि वालों के लिए भगवान विष्णु और मां लक्ष्मी के आशीर्वाद से अब इस समय खुशियों की सौगात लेकर आया है। जी हां दोस्तों, और ये आपके लिए बहुत ही लाभदायक समय सिद्ध होगा या दोस्तों परिवार में सुख शांति आएगी। आपके रुके हुए समस्त कार्य अब समय पर पूरे हो जाएंगे। जीवन साथी से प्रेम बढ़ेगा। संतान पक्ष से कोई बड़ी खुशखबरी मिलने से मन आपका बहुत प्रसन्न रहेगा। भगवान विष्णु और मां लक्ष्मी की अपार कृपा दृष्टि आपके ऊपर बनी रहेंगी, जिसकी वजह से आपके घर परिवार में खुशियों का वातावरण रहेगा। परिवार में कुछ नई चीजों का आगमन भी हो सकता है, जिसकी वजह से आपके घर परिवार में सुख शांति का वातावरण रहेगा। साथ ही साथ जो लोग व्यापारी हैं उनको व्यापार में अधिक मुनाफा देखने को मिलेगा। नौकरी पेशा लोगों को नौकरी से संबंधित कोई बहुत बड़ी खुशखबरी प्राप्त हो सकती है। भगवान विष्णु और मां लक्ष्मी की कृपा से समय आपके लिए कन्या राशि वालों बहुत ही लाभदायक रहने वाला है। अब बात करें अगली भाग्यशाली राशि की, तो वह राशि है मीन राशि। या दोस्तों, मीन राशि वालों पर भगवान विष्णु और महालक्ष्मी अत्यंत मेहरबान है। अत्यधिक कृपा आपके ऊपर बन रही है। मीन राशि वालों भगवान श्री हरि विष्णु और मां लक्ष्मी का नाम लेकर कोई भी कार्य शुरू करेंगे या नया कोई बिजनेस शुरू करेंगे, आपको उसमें अवश्य ही बड़ी सफलता प्राप्त होगी। आपके साथ आप सामाजिक रूप से अपनी अलग पहचान बनाने में कामयाब होंगे। साथ ही साथ छात्रों के लिए शिक्षा के क्षेत्र में प्रगति के योग बन रहे हैं।
परिवार का पूरा सहयोग मिलेगा। दाम्पत्य जीवन सुखमय रहेगा या दोस्तों कहना गलत नहीं होगा। मीन राशि वालों, अब आपको वे सभी खुशियां प्राप्त होंगी जिनके आप हकदार हैं। भगवान विष्णु और मां लक्ष्मी की कृपा से आपको अब अनेक प्रकार के लाभ, धन लाभ और बड़ी बड़ी सफलताएं प्राप्त होने वाली है। दोस्तों, अब बात करें अगली खुशनसीब और भाग्यशाली राशि की, तो वह राशि है कुंभ राशि। कुंभ राशि वाले लोगों को बता दें कि भगवान विष्णु और मां लक्ष्मी की कृपा से आपके लिए बहुत ही शुभ महासंयोग का निर्माण हो रहा है। इन राशि के लोगों के कार्य और विचारों में एकाग्रता और शांति रहेंगी। आप लगातार सफलता की नए नए कीर्तिमान स्थापित करते हुए अपनी अलग पहचान बनाने में सफलता हासिल करेंगी। आप अपने मेहनत से जो भी कार्य में लगे हुए हैं वे कार्य सफल होंगे। दोस्तों, आपको बता दें आपको धन लाभ प्राप्ति के भी योग बन रहे हैं। व्यवसाय में भारी धन लाभ आपको प्राप्त होगा। आप जल्द से जल्द कोई नया वाहन या मकान खरीद सकते हैं, जिससे अपने घर परिवार में खुशियां बनी रहेंगी। भगवान विष्णु और मां लक्ष्मी की कृपा से कुंभ राशि वालों समय आपके लिए बेहद अनुकूल है। इस समय का भरपूर लाभ उठाएं। दोस्तों, भगवान विष्णु और मां लक्ष्मी की कृपा से आपकी आर्थिक स्थिति मजबूत बनी रहेंगी और घर परिवार में खुशियां आएंगी। बात करें अगले खुशनसीब और भाग्यशाली राशि की, तो वह राशि है तुला राशि। जी हाँ, तुला राशि वाले लोगों को बता दें कि आपके ऊपर भगवान विष्णु और मां लक्ष्मी की अपार कृपा दृष्टि बन रही है, जिसकी वजह से आपको अत्यंत भारी धन लाभ प्राप्ति होने की संभावना है। साथ ही साथ इस राशि के लोगों को व्यापार और व्यवसाय में वृद्धि होगी। जो लोग नौकरी करते हैं उनको पद में तरक्की मिलेगी और साथ ही साथ वेतन वृद्धि के भी योग है। जो लोग विदेश में नौकरी करना चाहते हैं या विदेश में जाकर पढ़ाई करना चाहते हैं तो आपको इसमें सफलता अवश्य ही प्राप्त होगी या दोस्तों इस राशि के लोगों की आय में वृद्धि होगी। जो लोग संतान प्राप्ति की इच्छा रखते हैं उनको संतान प्राप्ति का भी शुभ अवश्य ही प्राप्त होने वाला है। साथ के साथ आपका प्रेम जीवन, दाम्पत्य जीवन, वैवाहिक जीवन बहुत ही खुशमय और आनंदपूर्वक रहने वाला है। दोस्तों बता दे भगवान विष्णु और मां लक्ष्मी के आशीर्वाद से तुला राशि वालों समय पूर्णता आपके पक्ष में है।
जिस भी कार्य में आप हाथ डालेंगे वे कार्य है आपका अवश्य ही सफल होगा। इस समय का आप भरपूर लाभ उठाए और समय को अपने हाथ से आप ना जाने दें। दोस्तों, बात करें अगली खुशनसीब और भाग्यशाली राशि की तो वह राशि है वृषभ राशि। दोस्तों, वृषभ राशि वाले लोगों को बता दें कि भगवान विष्णु और मां लक्ष्मी की विशेष कृपा आपके लिए बहुत ही अच्छा समय लेकर आने वाली है। आपके मान सम्मान और प्रतिष्ठा में वृद्धि होगी, जिसकी वजह से समाज में आपकी प्रशंसा की जाएगी। जादू उसको आपको इस समय नए अवसर की तलाश है तो वह भी अवसर प्राप्त होगा, जिसकी वजह से ही आपकी जो भी कार्य हैं वे सफल होते चले जाएंगे। आय के साधनों में वृद्धि होगी। साथ ही साथ यदि आप कोई नया व्यवसाय शुरू करने को लेकर योजना बना रहे हैं तो वह योजना भी आपकी अवश्य सफल होगी। वृषभ राशि वाले लोगों, आपके लिए धन लाभ के लिए अनेकों अवसर प्राप्त भी होने वाले हैं। यूं कहें कि धन लाभ प्राप्ति की आपके लिए अनेक उपयोग हैं। स्वयं लक्ष्मी और भगवान विष्णु जी के आशीर्वाद से इस समय आपके लिए अनुकूल है। आप लोगों को बता दें कि आपके परिवार में खुशनुमा माहौल रहेगा, साथ ही साथ कारोबार में वृद्धि होगी। सामाजिक क्षेत्र में आपको सफलता प्राप्त होगी। अचानक से धन प्राप्ति आपको होने वाली है, जिससे आपकी आर्थिक स्थिति मजबूत होगी। दोस्तों, बात करें अगली खुशनसीब और भाग्यशाली राशि की तो वह राशि है वृश्चिक राशि वाले लोगों को बता दें कि भगवान विष्णु और मां लक्ष्मी की कृपा से आपको कोई शुभ संदेश मिलने के योग बन रहे हैं। आपके द्वारा की गई मेहनत का आपको अवश्य ही फायदा प्राप्त होगा। आर्थिक स्थिति पहले से बेहतर होगी। आपके रुके हुए कार्य सफलतापूर्वक बनेगी। दोस्तों के साथ मेलजोल बढ़ेगा। साथ ही साथ इस राशि के व्यक्तियों को परिवार और जीवन साथी का पूरा सहयोग भी प्राप्त होने वाला है। आपकी मधुरवाणी की वजह से आपके सभी अटके हुए कार्य सफलतापूर्वक पूरे होंगे। भगवान विष्णु और मां लक्ष्मी की अपार कृपा आपके ऊपर बन रही है, जिसकी वजह से आपकी धन संबंधित सभी परेशानियां दूर होंगी। जो भी आपके रुके कार्य है वे अब सफलतापूर्वक पूरे होंगे। वृश्चिक राशि वालों मां लक्ष्मी और भगवान विष्णु जी के आशीर्वाद से अब आप जो भी कार्य करेंगे उसमें आपको अवश्य ही सफलता प्राप्त होगी। समय आपके लिए अनुकूल है, समय का भरपूर लाभ उठाएं। दोस्तों, ये थी खुश नसीब और भाग्यशाली राशियां जिनको भगवान विष्णु और मां लक्ष्मी के आशीर्वाद से अब वो बहुत बड़ी खुशखबरी हो की प्राप्ति होने वाली है। यूं कहे कि ये राशि वाले मालामाल होने वाले हैं।
इनको अनेकों प्रकार के लाभ, धन लाभ और बड़ी बड़ी सफलताएं भगवान विष्णु और मां लक्ष्मी के आशीर्वाद से अवश्य ही प्राप्त होने वाली है, जिससे इन राशि वालों का जीवन बदल जाएगा। या दोस्तों, भगवान विष्णु और मां लक्ष्मी का आशीर्वाद आपको प्राप्त हो। सच्चे दिल से कमेंट्स बॉक्स जय मां लक्ष्मी, जय श्री विष्णु लिखें। तो मित्रों, आज के लिए बस इतना ही। फिर मुलाकात होगी एक नए और ताजा एपिसोड में। अब तक के लिए नमस्कार।